बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel maths with Afshan. Students, आज हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 12 बी का क्वेश्चन नंबर 7 एंड 8। इससे पहले क्वेश्चन नंबर 1 से 6 तक इनकी वीडियो मैं अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ। क्वेश्चन नंबर 7 का स्टार्ट करते हैं। इसमें आपको कहा गया construct a parallelogram A B C D. आपने एक parallelogram shape A B C D बनानी है। पैरेललोग्राम शेप कौन सी होती है? जिसकी ऑपोजिट साइड्स की लेंथ क्या होती है? इक्वल होती है। ठीक है, ए बी आपको दिया गया 7.5 सेंटीमीटर, फिर ए डी आपको दिया गया 5.5 सेंटीमीटर और आपको एंगल बी ए डी दिया गया है 65 डिग्री। तो आपने क्या करना है, आपने एक पैरेललोग्राम शेप बनानी है। ए बी की लेंथ आपने 7.5 सेंटीमीटर लेनी है। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने ए पॉइंट पर 65 डिग्री का एंगल बनाना है। ठीक है, फिर आपने क्या करना है, ए पॉइंट पर आपने 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगानी है। उसके बाद जो नेक्स्ट प्रोसीजर होगा मैं आपको सोल्यूशन के साथ साथ बताती जाऊंगी। तो क्वेश्चन नंबर 7 का सोल्यूशन करते हैं। एक्सरसाइज 12 बी का क्वेश्चन नंबर 7 बच्चों हम सॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले हमने क्या करनी है कि एक लाइन ड्रॉ करनी है, ए बी लाइन जो कि 7.5 सेंटीमीटर की होनी चाहिए। तो मैं आपके सामने स्केल की मदद से 7.5 सेंटीमीटर की एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ। ये देखिए बच्चों, ये जीरो से स्टार्ट करें, ठीक है, ये 7.5 तक की एक लाइन ड्रॉ हो गई है। ठीक है, आप इसको दे देंगे ए बी 7.5 सेंटीमीटर। ठीक है, उसके बाद आपने क्या करना है, ए पॉइंट पर रखकर प्रोटेक्टर को एक एंगल बनाना है 65 डिग्री का। तो ये प्रोटेक्टर है, ठीक है, तो यहाँ पे हम रखते हैं 65 डिग्री, देखते हैं ये 60 और 70 के दरमियान क्या आ जाएगा, 65 डिग्री आ जाएगा। तो हम यहाँ पे डॉट लगा लेते हैं। उसके बाद आपने क्या करना है कि आपने इसको ज्वाइन कर देना है ए के साथ। ये मैं आपके सामने ज्वाइन कर देती हूँ। ठीक है, नेक्स्ट टाइम में आपने क्या करना है कि आपको जैसे कि फिगर में बनाने से पहले मैं आपको बता चुकी हूँ कि आपने ए पॉइंट पर ही कितने की आर्क लगानी है, आपने 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगानी है। तो ये जो ए पॉइंट है, ठीक है, इसमें पहले जो हमने एंगल बनाया उसको मेंशन कर देते हैं 65 डिग्री। आपने कंपास को लेना है और आपने 5.5 जो है सेंटीमीटर तक कंपास को ओपन करना है। ए पॉइंट पर रख कर आपने एक आर्क लगा देनी है। तो ये आपने एक आर्क लगा दी। ठीक है, फिर अब आपको एक और चीज भी पता होनी चाहिए कि आपको बताया गया ये शेप पैरेललोग्राम होगी तो उसमें अपोजिट साइड्स की लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है। ठीक है, तो इट्स मीन कि यहाँ पे जो हमने आर्क जितने की लगाई है वो यहाँ पे भी हम पॉइंट बी पर भी उतने की ही आर्क लगाएंगे। तो मैंने 5.5 सेंटीमीटर की आर्क यहाँ पे भी लगानी है बी पॉइंट पर। तो आपके सामने पहले ही मैं ओपन कर चुकी हूँ, यहाँ पे आर्क जो हमने लगाई है 5.5 सेंटीमीटर की, तो बी पॉइंट पर भी हम क्या करेंगे, 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगा लेंगे। तो ये बी पॉइंट पर आर्क लगा लिए। ठीक है, अब आप देखें बच्चों, ये जो आर्क हमने लगाई थी तो ये 5.5 सेंटीमीटर की थी, यहाँ पे आप मेंशन करें 5.5 सेंटीमीटर, ठीक है। अब ये जो आर्क लगाई है इसको आप स्केल की मदद से यहाँ से आप इसको ज्वाइन कर देंगे, तो ये मैं इसको ज्वाइन कर देती हूँ, ठीक है, ये ज्वाइन कर दिया है। उसके बाद अब आपने क्या करना है बच्चों के, ये शेप है हमारी पैरेललोग्राम, इसमें अपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल होती है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ। यहाँ वाली जो लेंथ है वो यहाँ वाली लेंथ के इक्वल होगी, क्योंकि हमने यहाँ पे भी 5.5 सेंटीमीटर की आर्क हमें ए पर गिवन थी, तो हम बी पर भी 5.5 सेंटीमीटर की ही आर्क लगाएंगे, जो कि मैं लगा चुकी हूँ। उसके बाद आपको ये पता है कि ए बी आपको 7.5 सेंटीमीटर दिया गया है, it's mean कि आपका जो यहाँ पे जो लेंथ होगी वो भी आपकी 7.5 सेंटीमीटर की होगी। आपने क्या करना है, स्केल की मदद से, ठीक है, कंपास को 7.5 सेंटीमीटर तक ओपन करना है। तो ये मैंने ओपन यहाँ से मैं इसको यहाँ तक 7.5 तक इसे ओपन कर लेती हूँ। ओपन करने के बाद आपने क्या करना है, इस पॉइंट पर रखकर एक आर्क लगानी है। ये आपने आर्क लगा ली है। अब ये जो दोनों आर्क एक दूसरे को कट कर रही है उसको हम क्या नाम दे लेंगे, उसको हम सी का नाम दे लेते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे हम सी को, ये वाला जो पॉइंट है डी है, ठीक है, अब सी को हम डी के साथ ज्वाइन कर लेते हैं। तो ये मैं सी को डी के साथ ज्वाइन कर लेती हूँ। यहाँ पे आपने स्केल को रखना है और ये आपने इसको सी को डी के साथ ज्वाइन कर लिया है, ठीक है। अब यहाँ पे भी जो आपने लेंथ लिखनी है वो आप क्या लिखेंगे, 7.5 सेंटीमीटर। अब आपको अगेन मैं सारी फिगर के बारे में बता दूं कि आपने एक पैरेललोग्राम शेप बनानी थी, उसमें आपको क्वेश्चन में ए बी की लेंथ आपको 7.5 सेंटीमीटर दी गई थी, ठीक है। मैंने एक लाइन ड्रॉ की 7.5 सेंटीमीटर की, फिर ए पॉइंट पर 65 डिग्री का एंगल बनाया है, ठीक है। फिर ए पॉइंट पर 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगाई है, ठीक है। अब यहाँ पे जो 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगी है तो यही आर्क बी पॉइंट पर भी रखकर हमने अब 5.5 सेंटीमीटर की लगा लेनी है। फिर क्या करेंगे कि हमने पॉइंट डी पर आपने कंपास को रखना है, ठीक है, और अपने कंपास को इतना ओपन करना है 7.5 सेंटीमीटर तक, क्योंकि ए बी हमें 7.5 दिया गया है, तो ये वाली साइड इस साइड के इक्वल होगी, ये साइड इस साइड के इक्वल है। तो 7.5 सेंटीमीटर आपने कंपास को ओपन करना है स्केल की मदद से। कंपास को यहाँ पे रखकर आपने डी पॉइंट पर रखकर एक आर्क लगानी है। दोनों आर्क एक दूसरे को सी पॉइंट पर इंटरसेक्ट करेंगी, तो सी को आपने डी के साथ ज्वाइन कर देना है, तो आपके पास रिक्वायर्ड पैरेललोग्राम शेप आ चुकी है। आपको उम्मीद करती हूँ अच्छी तरह से इसकी समझ आ गई होगी। अब हम इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन कर लेते हैं। मैं ऑलरेडी लिख चुकी हूँ क्योंकि फिर वीडियो बहुत लेंथी हो जाती है। सबसे पहले आपने क्या करना है, draw measurement A B equal to seven point five centimetre. फिर सेकंड पॉइंट में आपने क्या लिखना है, at point A draw an angle of 65 degree.
Then at point A draw an arc of 5.5 centimetre ठीक है? आपने जब ए पॉइंट पर 65 डिग्री का एंगल बना लिया तो उसके बाद आपने फिर क्या किया कि ए पॉइंट पर 5.5 सेंटीमीटर की आर्क लगा ली, ठीक है? थर्ड पॉइंट में आपने करना है at point B B point पर भी draw draw an arc of 5.5 centimetre आपने बी पॉइंट पर भी 5.5 सेंटीमीटर की एक आर्क लगाई। आफ्टर that उसके बाद draw another arc of 7.5 centimetre फिर आपने कंपास को 7.5 सेंटीमीटर तक ओपन करना है और डी पॉइंट पर रखकर आपने एक आर्क लगानी है। अब दोनों आर्क एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, उस पॉइंट को हम सी पॉइंट कहेंगे। फिर क्या करेंगे? सी को हम डी के साथ ज्वाइन कर देंगे, ठीक है? तो इस तरह हमारे पास A B C D is required parallelogram shape ये हमारे पास आ चुकी है, ठीक है? क्वेश्चन नंबर सेवन की उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। अब हम क्वेश्चन नंबर एट करते हैं। एक्सरसाइज ट्वेल्व बी का क्वेश्चन नंबर एट है, इसमें हमें कहा गया construct a rhombus A B C D अब यहाँ पे आपने एक rhombus shape A B C D बनानी है with each side measuring 5.4 centimetre जिसकी हर साइड की लेंथ आपको 5.4 सेंटीमीटर दी गई है and measurement angle A is equal to 48 degree और आपने ए पॉइंट पर 48 डिग्री का एंगल बनाना है। ये बच्चों मैं आपको बता दूं कि जो रोम्बस शेप होती है, ठीक है, उसमें चारों साइड्स की लेंथ क्या होती है, इक्वल होती है। पैरेललोग्राम में क्या होता है, ऑपोजिट साइड्स की लेंथ इक्वल होती है, लेकिन रोम्बस में चारों साइड्स की लेंथ एक जैसी होती है। तो क्वेश्चन नंबर एट का सोल्यूशन करते हैं। एक्सरसाइज ट्वेल्व बी का क्वेश्चन नंबर एट बच्चों हम सॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले स्टेप में हमने क्या करना है, हमने ए बी लाइन ड्रॉ करनी है। कितने की ड्रॉ करनी है, 5.4 सेंटीमीटर की। तो ये मैं आपके सामने ड्रॉ कर लेती हूँ। ये देखिए यहाँ से आपने स्टार्ट करना है, ये आगे है 5.4, ठीक है। तो ये हमारी ए बी लाइन आ चुकी है, इसको हम लिख लेते हैं ए, ये बी 5.4 सेंटीमीटर, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, ए पॉइंट पर, ठीक है, एक एंगल बनाना है जो कि कितने का होगा, 48 डिग्री का होगा। तो यहाँ पे प्रोटेक्टर को आप रखेंगे ए पॉइंट पर, 48 को आप देखें ये 40 और 50 के दरमियान, ठीक है, तो ये तकरीबन यहाँ पे आ जाएगा आपका 48 डिग्री का एंगल। अब आप क्या करेंगे कि इसको इसके साथ ज्वाइन करेंगे, ठीक है, तो ये मैं इसके साथ ज्वाइन कर देती हूँ, ये ज्वाइन कर दिया। यहाँ पे जो एंगल बना है 48 डिग्री, उसको मैं यहाँ पे नोट कर लेती हूँ। उसके बाद बच्चों आपको बताया गया कि ये रोम्बस शेप है। रोम्बस शेप में आपकी चारों साइड्स की जो लेंथ होती है इसकी इक्वल होती है। हमने अब क्या करना है कि हमने ये देखें 5.4 सेंटीमीटर गिवन है, तो हमने ए पॉइंट पर रखकर 5.4 सेंटीमीटर की आर्क लगानी है, ठीक है। अब आप कैसे लगाएंगे, आपने कंपास को ओपन करना है, ठीक है, और कितना ओपन करना है, 5.4 सेंटीमीटर तक। ये मैं आपके सामने ओपन कर लेती हूँ, यहाँ तक 5.4 सेंटीमीटर हो गया है। ए पॉइंट पर रखकर आप एक आर्क लगा लें, ठीक है। तो ये आपके सामने मैं आर्क लगा लेती हूँ, ये आर्क, ठीक है। अब इस आर्क लगाने के बाद आपने यहाँ पे मेंशन कर देना है 5.4 सेंटीमीटर। अब बी पॉइंट पर रखकर हमने कंपास को ओपन करना है 5.4 सेंटीमीटर, एक और आर्क लगानी है, तो ये मैं यहाँ पे आर्क लगा चुकी हूँ। उसके बाद आपने क्या करना है, स्केल की मदद से इसको ज्वाइन कर लेना है, तो ये मैं इसको यहाँ से ज्वाइन कर लेती हूँ, ठीक है। तो ये हमारा बी से ज्वाइन हो गया। अब डी पॉइंट पर रखकर आपने 5.4 सेंटीमीटर की एक और आर्क लगानी है, तो ये मैं आर्क यहाँ पे लगा चुकी हूँ। अब क्या करेंगे कि ये दोनों आर्क एक दूसरे को जो इंटरसेक्ट कर रहे हैं उसे सी पॉइंट कह लेंगे। अब आपने क्या करना है, सी को आपने डी के साथ ज्वाइन कर देना है, तो ये सी को डी के साथ ज्वाइन कर देते हैं, ठीक है। ये जो आर्क है यहाँ पे भी हमने कितने की लगाई है, 5.4 सेंटीमीटर की, तो यहाँ पे आप मेंशन कर दें। अब इसके स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख लेते हैं। सबसे पहले आपने लिखना है draw measurement A B is equal to 5.4 centimetre at point A, draw an angle of 48 degree, draw an arc of 5.4 centimetre at point A, draw another arc of 5.4 centimetre at point B, ठीक है। Draw an arc of 5.4 centimetre at point D, both arc intersect each other at point C, join C to D, A B C D is required rhombus. तो ये बच्चों ऑलरेडी मैंने स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन लिख दिए थे क्योंकि वीडियो लेंथी हो जाती है, तो आप इजीली आप यहाँ से लिख सकते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि जैसे मैं क्लास सेवन न्यू काउंटडाउन की वीडियो अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए।